Good morning students. Today we will start exercise 15b and in this exercise we will the solve the problems related to exterior angle of a triangle. अभी तक हमने आपको जो एंगल्स बताए थे वो ट्रायंगल के अंदर बनते हैं, इसलिए वो इंटीरियर ट्रायंगल कहलाते हैं। जैसे ये कोई अगर ट्रायंगल बना हुआ है, ठीक है, ये तो इसके अंदर ये जो अंदर एंगल बनते हैं ये इंटीरियर एंगल्स कहलाते हैं। अब किसी भी एक साइड को आप आगे तक बढ़ा दो, कोई भी एक साइड, जैसे इसको आप आगे तक प्रोड्यूस कर दो, तो ये जो एंगल बनता है ये एक्सटीरियर एंगल कहलाता है, ये वाला, ठीक है, ये जो बनेगा ये एक्सटीरियर एंगल कहलाता है। इसकी क्या प्रॉपर्टी होती है एक्सटीरियर एंगल की? आपने अभी पढ़ा था कि एंगल्स जो होते हैं ट्रायंगल के, उन तीनों का सम 180 आता है। ये कैसे फाइंड आउट करेंगे? ये जो एक्सटीरियर एंगल होता है ये अपने अपोजिट एंगल्स के सम के इक्वल होता है। इसका मतलब जैसे अगर मान लीजिए ये 40 डिग्री है, ये 50 डिग्री है, 60 डिग्री है, ये ये 40 है, 60 है, तो ये वाला इन दोनों के सम के इक्वल होगा, यानी ये क्या होगा, 100 डिग्री होगा। ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि exterior angle of a triangle is opposite to, is equal to the interior angles of the opposite side, ठीक है, यानी कि एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो अपने अपोजिट इंटीरियर एंगल्स के सम के बराबर होता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर एक फिगर बना हुआ है इस तरीके से, इसको आगे तक प्रोड्यूस किया। This is A B C and D. Angle A given है 75 डिग्री, बी गिवन है 45 डिग्री और आपसे एंगल सी पूछा गया है। जब हम एक्सटीरियर या एक्सटीरियर वाले क्वेश्चंस करते हैं तो हम एंगल्स का नेम पूरा पूरा लिखते हैं। अभी तक अगर आपके पास ट्रायंगल बना था इस तरीके से ए बी सी, तो आप डायरेक्ट लिख दे रहे थे angle A plus angle B plus angle C. यहाँ पर जो एंगल सी बन रहा है वो दो तरीके से बन रहा है, एक तो अंदर वाला और एक बाहर वाला। अब किसकी बात हो रही है ये इससे पता नहीं चल पा रहा है, इस केवल सी लिखने से पता नहीं चल पा रहा कि आप इंटीरियर की बात कर रहे हैं या एक्सटीरियर की बात कर रहे हैं। इसलिए जब एक्सटीरियर वाले क्वेश्चन आते हैं तो हम एंगल्स के पूरे पूरे नाम लिखते हैं। एंगल्स के पूरे नाम, जैसे ये एंगल ए है तो इसका पूरा नाम क्या होगा, बी ए सी या सी ए बी, इस तरीके से बी ए सी, ठीक है। जो जिस वर्टेक्स पर एंगल बनता है वो मिड में आएगी, ये ध्यान रखना है, ये आप चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पर ए पे बन रहा है तो ए मिड में आएगा। Plus angle B, angle B यानी कि इसका आप नेम कैसे लिख सकते हैं, ए बी सी या सी बी ए, ये बीच में रहेगा। इन दोनों की पोजीशन आप चेंज कर सकते हैं। तो हमने लिख दिया यहाँ पर ए बी सी, देखो बी पर बन रहा है और बी मिड में है, ठीक है। प्लस इंटीरियर एंगल की अगर हम बात करेंगे तो ये क्या कहलाएगा, ए सी बी या बी सी ए, कुछ भी आप लिख सकते हैं।
ये एंगल बीच। और अगर एक्सटीरियर होता तो ये क्या कहलाता? ए सी डी फिर ये एक्सटीरियर की बात हो रही है। अब ए सी डी लिखेंगे तो मतलब क्लियर है कि बाहर वाले एंगल की बात हो रही है, ठीक है? तो यहाँ पर हमें ये दिया गया है, यहाँ पे मेजर लिखो एंगल ए ए कैसे लिखोगे? B A C angle B A C equals to seventy five degree. Angle B दिया है, इसका नेम कैसे लिखोगे? ए बी सी जिस वर्टेक्स पर एंगल बनती है वो बीच में आना चाहिए। यहाँ ए पर बन रही है तो ए बीच में है, यहाँ बी पर बन रही है तो बी बीच में, ये हो गया फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। तो हमें एंगल सी पूछा है, सी में भी कौन सा पूछा है? एक्सटीरियर वाला। एक्सटीरियर वाले का नाम क्या होगा? ए सी डी। क्या लिखेंगे? एंगल ए सी डी, ये हमें नहीं पता, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी को लिखेंगे हम, जो ये प्रॉपर्टी होती है, we know the exterior angle of a triangle is equal to the sum of its interior opposite angles. जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो जो अपोजिट इंटीरियर एंगल होते हैं उनके सम के बराबर होता है। इसका मतलब इन दोनों, ये जो आपको गिवन है angle B A C plus angle A B C, इसके बराबर होगा ये ए सी डी। ए सी डी यही तो बन रहा है, तो ये इन दोनों के बराबर होगा। बी ए सी की वैल्यू कितनी है? Seventy five degree. A B C की कितनी है? Forty five degree. A C D आपको फाइंड आउट करना है, तो एंगल ए सी डी कितना होगा? Five five ten, seven four eleven, eleven and one twelve, यानी ए सी डी कितना होगा? वन ट्वेंटी डिग्री। तो यही हमारा रिक्वायर्ड आंसर है। ये क्वेश्चन नंबर वन था, ठीक है। बस ये ध्यान रखना है यहाँ पे एंगल्स के नेम कैसे लिखते हैं, और एंगल्स के नेम लिखने पे आपको ये ध्यान रखना है कि जिस भी वर्टेक्स पर एंगल बनती है वो मिड में आता है। जैसे अगर आप इसका नेम लिखना चाह रहे हैं तो इसका नेम दो तरीके से लिख सकते हैं, या तो बी ए सी या सी ए बी। आप कॉर्नर्स वाले चेंज कर सकते हैं, मिड वाला चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पर ए बीच में आ रहा है, इसका मतलब अंडरस्टूड है कि ए वर्टेक्स पर एंगल बन रहा है, जिस पर एंगल बनेगा वो बीच में आएगा, ठीक है, मिड में आएगा। Now come to the next question. यहाँ पर ये फिगर बना है और आपसे कहा गया है एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, एक्स सिक्सटी एट, वाई और वन थर्टी डिग्री। तो ये तो हमें पता है इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग कि वन थर्टी इन दोनों के सम के इक्वल होगा, यानी एक्स और सिक्सटी एट को अगर आप ऐड कर देंगे तो वो वन थर्टी के इक्वल होगा, ठीक है। ये वाला जो एंगल होता है एक्सटीरियर, वो इंटीरियर अपोजिट एंगल के सम के बराबर होता है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पर हम फिगर में देख के जो वैल्यूज दे रखी है वो लिख लेंगे बाय फिगर। मैं फिगर ड्रॉ नहीं कर रही हूँ लेकिन आपको ड्रॉ करना है। By figure B A C, B A C कितना दिया है? X degree. A B C, A B C कितना दिया है? Sixty eight degree. A C B, ए सी बी कितना दिया है? वाई डिग्री और A C D A C D कितना दिया है? 130 डिग्री। यहाँ पर देखो सी दो जगह बन रहा है ए सी बी और A C D A C B है, इसका मतलब A C B interior angle की बात हो रही है और ए सी डी यानी ए सी डी है, इसका मतलब एक्सटीरियर एंगल की बात हो रही है। अब वही प्रॉपर्टी लिखेंगे we know the exterior करके। ये देखिए कि हमें पता है एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो इंटीरियर अपोजिट एंगल्स के सम के बराबर होता है। अब यहाँ पर फिगर में एक्सटीरियर एंगल तो ए सी डी है, इसका मतलब ये किसके सम के बराबर होगी? इसके और इसके, यानी जिसमें एंगल में ए और बी बीच में आ रहा होगा उनके सम के बराबर होगी, यानी कि ये दोनों। तो हमारी जो प्रॉपर्टी है उसके according angle B A C plus angle A B C किसके इक्वल होगा? एंगल ए सी डी के। फिगर से देखिए, यही तो एक्सटीरियर एंगल है, ए सी डी इन दोनों के सम के इक्वल होगा। तो बी ए सी की वैल्यू क्या है? X degree plus A B C की वैल्यू क्या है? Sixty eight degree equals to C A D, sorry A C D, A C D है, ठीक है। यहाँ पर ए सी डी की वैल्यू भी तो गिवन है, ए सी डी कितना दिया? 130 डिग्री। तो हमें एक्स की वैल्यू निकाल मिल जाएगी यहाँ से, x equals to one thirty degree, sixty eight इधर प्लस का इधर जाके माइनस का हो जाएगा, यानी एक्स डिग्री इक्वल्स टू कितना आ जाएगा? टू नाइन ये ट्वेल्व में से सिक्स, सिक्सटी टू डिग्री, यानी एक्स इक्वल्स टू कितना आ गया? 62। अब अपने फिगर पे आ जाइए वापस, जो फिगर बना हुआ था इस तरीके से, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। यहाँ पर फिगर में बना है 68 डिग्री, यहाँ पर बना है 130 डिग्री और ये बना है एक्स डिग्री और ये बना है वाई डिग्री। जो एक्स डिग्री बना उसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं? 62 डिग्री, ठीक है। 62 तो ये आई है वैल्यू हमारी एक्स की, यानी ये वाला एंगल 62 डिग्री है। अब अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए हाइड कर दें तो ये ट्रायंगल के तीनों सम वाली प्रॉपर्टी बन जाएगी। एक एंगल 62 है, एक 68 है, तीसरा वाला निकालना है, तो इन तीनों को ऐड करके किसके इक्वल रख देंगे? 180 के, ठीक है। तो यही हम लिखेंगे now in triangle A B C. A B C को देखिए ध्यान से, ए बी सी इसकी बात हो रही है, ये नहीं है, ठीक है। ट्राइंगल ए बी सी में एंगल ए कितना दिया है? एंगल ए बराबर एक्स डिग्री बराबर अभी अभी निकाला है 62 डिग्री। एंगल बी कितना दिया है? 68 डिग्री और एंगल सी कितना दिया है? वाई डिग्री। फिर से वही लैंग्वेज लिखेंगे हम कि we know the sum of angles of a triangle is 180 degree और इन तीनों को ऐड करके किसके इक्वल रख देंगे? 180 डिग्री के। ए की वैल्यू रख दीजिए 62 डिग्री, बी की वैल्यू 68 डिग्री, सी की value Y degree equals to 180 degree. 62 में जब आप 68 ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? 130 डिग्री।
plus equals to चल रहा है वन एट्टी डिग्री। आपको y की वैल्यू चाहिए तो वन एट्टी डिग्री माइनस हो जाएगा ये इधर आके वन थर्टी डिग्री। तो y degree equals to कितना आ जाएगा? फिफ्टी डिग्री, यानी कि y equals to कितना आ जाएगा? फिफ्टी। हमें x और y की वैल्यू तो ही निकालनी थी तो y fifty आया है और x अभी अभी निकाला सिक्सटी टू आया। In the same way question number three बिल्कुल ऐसा ही होगा। यहाँ पर भी आपको एक्सटीरियर एंगल दे रखा है तो आप पहले x की वैल्यू निकालेंगे, इन दोनों को ऐड करके इसके बराबर रखेंगे। उसके बाद जब ये x की वैल्यू आ जाएगी वो इसमें रख के आप y की वैल्यू निकालेंगे। बिल्कुल सेम ऐसे ही होगा, सिर्फ वैल्यूज चेंज है, ये आप समझ सकते हैं। देख लीजिए, जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री है, यहाँ पर फिगर ड्रॉ है, ये ए बी सी डी, तो B A C, B A C का मतलब बी ए सी यानी ये वाला एंगल थर्टी टू डिग्री क्वेश्चन में दिया है, ए बी सी यानी ये एक्स डिग्री दिया है, A C D, A C D, D यहाँ पर है ना, तो ये सिक्सटी फाइव डिग्री गिवन है क्वेश्चन में। तो ये जो ये एक्सटीरियर एंगल हो गया, तो ये एक्सटीरियर एंगल इन दोनों के सम के बराबर होगा। तो वही बात हमने लिखी है कि we know the exterior angle of a triangle is equal to the sum of its interior angle. तो बी ए सी और ए बी सी के सम के बराबर होगा A C D. B A C की value thirty two degree, A B C की वैल्यू एक्स डिग्री, 65 डिग्री के इक्वल होगा। यहाँ से 32 पॉजिटिव है, इधर आके नेगेटिव हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आपको मिल जाएगी आगे 33, ठीक है। अब जब x की वैल्यू 33 आ गई तो हमें पता है ये 33 है, ये 32 है, ये वाला निकालना है जो y है। थोड़ी देर के लिए इसको हाइड कर दीजिए। तो ये 32 है, ये 33, आपको ये वाला निकालना है। तो उसके लिए हम ट्राइंगल के सम की प्रॉपर्टी लगाएंगे। वही हमने लिखा है कि in triangle A B C, A equals to thirty two degree, B equals to thirty three degree, C हमें फाइंड आउट करना है। तो हमें पता है कि तीनों एंगल्स का सम कितना होता है 180, इसीलिए तीनों को ऐड कर दिया और ऐड करके 180 के इक्वल रख दिया। ए की जगह ए की वैल्यू, बी की जगह बी की वैल्यू, सी की जगह सी की वैल्यू। 32 और 33 ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा 65 degree plus Y equals to 180 degree और y degree equals to 180 minus sixty five degree, ये कितना हो जाएगा y degree equals to 115 degree, यानी कि 115। सेम ऐसा ही है। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, an exterior angle of a triangle measures 110 degree. आपसे कहा गया है कि किसी ट्राइंगल का जो एक्सटीरियर एंगल आया है वो 110 डिग्री मेजर किया गया है। इसका मतलब ये यही तो होता है एक्सटीरियर एंगल, ठीक है। ये कितना मेजर किया गया 110 डिग्री, ठीक है। इसके अलावा जो इंटीरियर अपोजिट्स एंगल है, यानी कि ये वाले और ये वाले, इनके बीच का जो रेशो है वो टू is to three है। और रेशो को मैंने आपको बताया था कि आप जो भी रेशो होता है उसके साथ कोफिशिएंट कंसीडर कर लेंगे। ये ratio two is to three है इनमें, तो अगर आप इनको मानेंगे एंगल तो क्या मानेंगे, टू एक्स और थ्री एक्स।
ठीक है, या इसको टू एक्स मान लो तो इसको थ्री एक्स मान लो, कुछ भी मान सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आपसे कहा जा रहा है कि सारे एंगल्स बताने, ये ये ये, पहले तो ये दोनों पता होने चाहिए, ये दोनों पता होने के लिए एक्स की वैल्यू पता होनी चाहिए, ठीक है। तो हमने क्या लिखा है कि एक्सटीरियर एंगल तो हमें दे रखा है 110 डिग्री, तो इंटीरियर अपोजिट एंगल है उनको हमने कंसीडर कर लिया, जो इन्होंने रेशो दिया था टू इज टू थ्री उसी फॉर्म में कंसीडर किया, टू एक्स डिग्री और थ्री एक्स डिग्री। उसके बाद हमें पता है कि एक्सटीरियर एंगल जो होता है उसका सम अपोजिट के बराबर होता है। इसका मतलब अगर आप यहाँ से लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, two x degree plus three x degree equals to one hundred ten degree, यही तो लिखेंगे, इन दोनों का सम इसके बराबर होता है। तो वही बात हमने यहाँ लिखी है, two x degree plus three x degree equal to one hundred ten degree. Two और थ्री को ऐड कर दिया, फाइव एक्स डिग्री से degree cancel, five x equals to one hundred ten, five इधर मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में हो गया, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी टू आ गई। एक्स की वैल्यू ट्वेंटी टू आ गई, इसका मतलब जो आपने एंगल माने थे टू एक्स और थ्री एक्स, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी टू है तो टू इंटू ट्वेंटी टू और थ्री इंटू ट्वेंटी टू, यानी कि sixty six, sorry forty four, twenty two ज़ा, और ये हो गया ट्वेंटी टू थ्री ज़ा सिक्सटी सिक्स। तो हमारे जो एंगल्स हैं ये वाले, ये, ये एक्चुअल में कितने कितने के हैं, एक सिक्सटी सिक्स डिग्री का है और एक फोर्टी फोर डिग्री का है। अब दो एंगल पता चल गए, तीसरा वाला आपको ये बताना है, ठीक है। तो वही बात हमने लिखी है यहाँ पर कि let the third angle of a triangle be x. तो एक तो 44 का आ गया, दूसरा 66 आ गया, तीसरा हमने एक्स कंसीडर कर लिया। अब हमें पता है कि तीनों का सम 180 के इक्वल होता है, इन दोनों को ऐड किया 110, एक्स 180, 110 इधर आके निगेटिव हो गया 70, यानी x equals to 70 degree. तो ये जो तीसरा वाला एंगल था ये कितना आ गया, 70 डिग्री आ गया है। क्लियर है? इस तरीके से यहाँ पर ये क्वेश्चंस होंगे।